हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे साथ, सब्सक्राइब करें, दिलक परंतु क्या करूँगा, मेरे वश में कुछ नहीं रहा, तुम्हारा दंड निर्धारित हो चुका है, प्रभू, ये दंड किस दिन ने धरित किया है, मेरे पुत्र रिश श्रंग ने, उसने जब मुनी बालकों के मुँ से ये सुना था, कि किसी राजा ने उसके पिता के गले में मरा हुआ साप डालकर उसका घोर अपमान किया है, तो उसी ख्षन क्रोध के वशी भूत होकर, उसने तुम्हें ये श्राप दिया था, कि आज से साथ में दिन, तक्षिक नाग के काटने से, तुम्हारी मृत्य हो जाएगी, इन साथ दिनों में तुम अपना परलोक, सु को प्राप्त करता है, मुझे अभी अभी पता चला है, कि महामुनी शमीक के पुत्र, श्रिंगी रिशी ने मुझे शाप दिया है, जिससे आज से साथ में दिन मेरी मिलत्य हो जाएगी, भगवन, मैं ये जानने के लिए आप के पास आया हूँ, कि जिस मनुष्य के जीवन क केवल साथ दिन रह जाए, वो ऐसा क्या करे, कौन सा कर्म करे, जिससे उसका परलोग सावर जाए, वो मुक्ति पास सके अरे, ये क्या कर दिया मैंने, प्रानत, आप सैसा घबरा कियोंगे, जैसे किसी आशंका से भैवीत हो उठे हो, रानी, मैं भैवीत हो गया हूँ, ये कल्योग का पहला प्रहार है, आगे क्या होगा, उसी का भै है, कैसा प्रहार? आज मेरे हाथ से एक अनर्थ हो गया, जो हमारे कुल में किसी राजा ने अब तक नहीं किया, वो अपमान किया है मैंने एक महामुनी का यह सब इस राज मुकुट के कारण है, इस राज मुकुट में बैठे कल्यूग ने मेरी बुद्धी हर ली और मुझसे ऐसा पाप करा दिया जो निश्चेही विनाश का सूचक है मुनीवर, महराज दिन भर वन में मृग्या करते करते ठख गए है, इस समयरा निवास में वो विश्राम करने चले गए है, आप कल प्राता ही उनके दर्शन कर सकते हैं, यह उनकी निद्रा का समय है नहीं वत्स, ये उनकी निद्रा का नहीं जागने का समय है और मैं उन्हें जगाने आया हूँ उन्हें अपनी आती हुई मृत्यू का ज्यान नहीं है कल प्राता तक तो बहुत समय निकल जाएगा इसलिए मेरा उनसे इसी समय मिलना परम आवश्यक है इसी में उनकी भलाई है जाओ, तुरंट उन्हें हमारे आने की सुचना दो जो अक्या मुनिवर फिर? फिर क्या? ये सोने का बोज सिर से उत्रा है तो पवित्र बुद्धी जागी है मैं इसके लिए कड़े दंड का धिकारी हूँ यदि आप उनके पास जाके शमा मांग लें तो आपको आवश्य शमा कर देंगे वो शमा करें या न करें मेरा एक अपराधी की भाति उनके शिरी चर्णों में जाना आवश्यक है मैं प्राता ही जाऊँगा महराज की जय हो क्या है? क्या हूँ क्या वो बारोष में है क्या वोह सिखना हो या नहीं इस से हमारे दर्म और करतव्य में कोईंतर नहीं आना चाहिए महामनी राज़्द्वार पर खड़े हैं क्या महाराज लाकर उनका यतोचित आदरल सतन्कार करना चाहिए है महाराज, आपके आगमन से राजमहल पुईत्र हो गया इनिवर, इससे पहले कि आप हमारे दुषकर्म की बात कहें हम अपना अपराद स्युकार करते हैं और आपको याश्वासन देते हैं कि हमारे उस जगन्या अपराद के लिए जो भी धंड आप देना चाहेंगे हम उसे शिरुधारे कर लेंगे राजन, तुम सचमुच में एक महात्मा हो हम अपनी दिव्विद्रिष्टी से देख चुके हैं जो कुछ भी हुआ, वो तुम्हारे राजमुकट में बैठे हुए कल युक्य प्रभाव के कारण हुआ इसमें तुम्हारा दोश नहीं था दोश तो समय का है इसलिए हमारे हिर्दय में ये सोच सोच कर अत्यंत पीड़ा हो रही है कि जिस अपराथ के लिए वास्तम में कोई और दोशी है उसके लिए तुम्हें इतना कठोर दंड भोगना पड़ेगा पेड़ना चाहे किसी की भी हो परंतु दोश तो मेरे ही द्वारा हुआ है उसके लिए मुझे दंड मिलना उचीत ही होगा इसलिए हे मुनिवर आप हमें कठोर से कठोर दंड देने में संकोच न करिये नहीं राजन मैं तुम्हें कदापी दंड नहीं देना चाहता क्योंकि मैं तुम्हें दोशी मानता ही नहीं तु दंड क्यों दूँगा यहां तक कि मेरे वश में होता तो लोग कल्यान के लिए वो दंड तुम्हारे बदले मैं स्विकार कर लेता कल युग में प्रजा को तुम्हारे जैसे राजा फिर कहा मिलेंगे तुम्हारे जैसे धर्मात्मा राजा के जीवन की रख्षा करना लोग कल्यान का काम है परन तु क्या करूँ मेरे वश में कुछ नहीं रहा तुम्हारा दंड निर्धारित हो चुका है प्रभू ये दंड किस दिने धरत किया है मेरे पुत्र रिशिश रंगने उसने जब मुनी बालकों के मुँ से ये सुना था कि किसी राजा ने उसके पिता के गले में मरा हुआ साप डाल कर उसका गोर अपमान किया है तो उसी ख्षनक्रोध के वशी भूत होकर उसने तुम्हें ये श्राप दिया था रानी इन्हें रनिवास में ले जाओ जो आग्या विधी के धनुष से दुरुभाग्य का येवान निकल चुका है वह वापस नहीं होगा मैं तुम्हें यही बताने आया हूँ कि इस संसार में अब तुम्हारे बचने का कोई उपाय नहीं है इसलिए इन साथ दिनों में तुम अपना परलोक सुधारने का उपाय करो जिस इस त्रीपुत्र की तुम चिंता कर रहे हो वो तुम्हारे साथ नहीं जाएंगे यहीं रहेंगे चिंता और मुह को छोड़ कर तुम इसी ख्यान अपने गुरू जोन से परामर्श करो जिससे तुम्हें वो गोहसन मार्ग दिखाएं जिस पर चलकर मानव मोक्ष को प्राप्त करता है ताकि जब तुम इस देव को त्याग कर दूसरे लोक में जाओ तो वहां तुम्हारा वैसा ही सतकार हो जैसा महात्मा पुरुषों का देव लोक में होता है राजन भगवान तुम्हारी आत्मा को शान्ती दे महराज परिक्षित इस प्रकार से ऐसा अर्द रात्री के समय आने का कारण सब कुशल तो है न गुरुदेव मुझे अभी अभी पता चला है कि महामुनी शमीक के पुत्र श्रिंगी रिशी ने मुझे शाप दिया है जिससे आज से साथ में दिन मेरी मिर्तिव हो जाएगी भगवन मैं यह जानने के लिए आप के पास आया हूं कि जिस मनुष्य के जीवन के केवल साथ दिन रह जाएं वो ऐसा क्या करें कौन सा कर्म करें जिससे उसका परलोक सवर जाए वो मुक्ति पासकें राजन जिसे मुक्ति की कामना हो उसके पास एक ही मार्थ है भक्तिका मार्थ परंतु प्राणि की रिदय में भक्ति का भाव किस तरह प्रवाहित हो भक्ति का बीज किस तरह अंकुरित हो इसका कोई सरल साधन है है अतिसरल साधन है भगवान विदव्यास ने लिखा है कि यत्फलम नास्ति तपसा नयोगेन समादिना तत्फलम लबते सम्यक कलव केशव कीर्थना अर्थात जो फल तपस्या योग एवं समाधी से भी नहीं मिलता कल्युक में वही भल श्री हरी कीर्थन अर्थात क्रिश्न लीला का गान करने से सहज ही मिल जाता है इसलिए तुम श्रीमत भागवत कथा का श्रवन और कीर्थन करो उसमें श्री क्रिश्न की दिव्द लीलाओं का पवित्र वर्णन है उसी के श्रवर से उत्पन्न हुई भक्त ही तुम्हारे वोक्ष का कारण होगी ऐसा है तो गुरुदेव अपना सेवक जानकर मुझे भागवत कथा का दान दीजी राचन इस समय उसके पूर्ण अधिकारी भगवान विदव्यास के पुत्र भगवान शुक्तेर की है तुम उनकी शरड में चाओ वो अवश्य तुम्हें श्रीमत भागवत कथाम ब्रत का पान कराएंगे ज्यान के परवत ध्यान के सागर बाल यती शुक्त देव कहाए वेद समस्त और शास्त्र सभी मुनिराज के मानस माही समाए ऐसे महातप धारी के द्वार पे याचक बनके परिक्षित आए जान मनोरत राजन का मुनिराज के पाके घन बरसाए हे ब्रह्मरिशी आप योगियों के परम गुरू हैं इसलिए मैं आप से एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्म करता हूँ प्रभू जो पुरुष मृत्यू के द्वार पर खड़ा हो ऐसे मरनास सन पुरुष को क्या करना चाहिए परिक्षित ये प्रश्न जो तुमने किया है इसमें लोखित भी चुपा हुआ है क्योंकि वास्तों में सभी मनुष्य मृत्यू की द्वार पर ही खड़े होते हैं हाला कि वो इसे जानते नहीं है तुम्हारा प्रश्न है कि मृत्यू की द्वार पर आया हुआ मनुष्य क्या करें हे राजन इसका उत्तर सुनो मृत्यू का समय आने पर मनुष्य खबराये नहीं मृत्यू के आक्रमन से पहले ही वो वैराकी की तलवार से शरीर की ममता को काट दे और ओम रूपी प्रणव का मन ही मन जब करें प्रान वायू को वश्मे करके अपने मन का दमन करें बुद्धी की सहता से इंद्रियों को उनकी विश्यों से हटा ले और मन से भगवान की मंगल मैं मूर्ती का ध्यान करते करते प्रभू के शरी विग्रह में पूर्ण रूप से लीन हो जाए तब मनुष्य को पुरंथ ही भक्तियोग की प्राप्ति हो जाती है इसलिए शास्त्रों ने कल्योग में सबसे सहज एक ही साधन बताया है भक्ति इसलिए हे राजन मैं तुमें भागवत पुरान की कथा सनाऊंगा जो भक्तिरस की ऐसी गंगा है कि जो प्राणी एक पार उसमें सनान कर लेता है वो फिर भक्तिरस की उस नदी से बहार निकलना ही नहीं चाहता उसी में डूप जाता है वही उसका मोक्ष है तुम भगवान के परमभक्तों इसलिए मैं तुमें वही भागवत कथा सनाऊंगा जिसमें शिरी कृष्ण की सगुण लिलाओं का वर्णन है तुम्हारे अंतसमय में कृष्ण की लामरत का सेवन ही सहाई होगा झाल